मायावती UP के विपक्ष की राजनीत में मायावती वो सवाल है जो किसी को समझ में नहीं आ रही एको रखलेश श्यादव देश व्यापी गडबंधन का हिस्सा बनते नजर आ रहे हैं तो वहीं UP में वोट शेयर के हिसाब से विपक्ष की दूसरी बड़ी पार्टी बसपा और उसकी मुख्या मायावती से दूरी बनाते नजर आ रहें ऐसे में जब सपा कार्याले में बिहार के सीयम नितीश कुमार और डिप्टी सीयम तेजस्वी यादों से अखलेश श्यादों की मुलाकात हुई तो ये सवाल बड़ा हो गया कि क्या इस मूर्चे में मायावती भी सामिल होंगी जब यही सवाल प्रिस कॉंफरेंस के दौरान नितीश कुमार से पूछा गया तो उन्होंने तालते हुए कहा कि अभी हम अखलेश श्यादों से मिलने आए हैं वो कुछ और भी कहना चाह रहे थे कि अखलेश श्यादों ने माइक मोड कर पत्रकारों को थैंक यू बोल दिया अब यह घटना चाहे अंजाने में हुई हो लेकिन राजनीत की गलियारों में इसकी चर्चा तेज है वैसे भी अखलेश श्यादों 2019 के बाद से मायावती को लेकर सहज नजर नहीं आ रहे हैं वहीं अखलेश श्यादों को लेकर मायावती भी लगातार हम लावर है निकाह सुना में मेर के लिए 10 मुसलिम प्रत्याशी उतारकर अखिलेश यादो की वोट बैंक में शेंधमारी की कोशिश कर रही है मायवती इन सब के इतर PC में नितीज कुमार ने और कई मुद्दों पर खुल कर राय रखी है काम नहीं हो रहा है सिर्फ प्रचार प्रसार हो रहा है तो वैसी इस्तिती में अधिक से अधिक पार्टियों के साथ बात्जीट चल रही है और उसी सिलसिले में आज हम लोग भी बैठ करके बात्चीट किये हैं और जैसा इनों ने कहा, हम लोगों ने उत्ताय किया है, कि ज़्यादा स्ज़्यादा पार्टियों को देश में हम लोग एक्लिट करें, और बिल करके सब लोग काम करेंगे, ताकि इस देश, यह देश आगे बढ़े, मुक्ति मिले पूरे देश को और आप समझ रहे हैं देश के इतिहास को बदलने के चक्कर में लोग है तो लोगों को तो जानना चाहिए न सब चीज़ को और जो काम हो रहा है काम क्या हो रहा है खाली परचारी ही नहीं हो रहा है तो इसलिए इन सब चीजों को देखते हुए ही सब लोगों से बातचीत पहले से ही हो रही है और आज भी बातचीत हुई है हम लोग इतना ही कहेंगे कि हम लोग सब एक साथ मिलकर के अधिक साथिक पार्टियों को एक साथ मिला करके जो आगे बढ़े और अगला जो चुनाव है उस चुनाव में सब एक साथ मिल करके अगर लड़ेंगे तो बहुत अच्छा फाइदा होगा और देश के हित में होगा तो इसी दृष्टिकों से बाचीत हो गई जो आपको कहा हम सब लोग आये हुए है तो मिल करके हम लोग सब काम करेंगे ये बात हो गई है और हम लोग का संबंध जो है इस राज से उत्तर प्रदेश क्या समझ रहे हैं आप जो जो हम लोग बिहार के हैं तो हम लोग का तरिस् और मिल जूल करके तो हम लोग चलेंगे लेगिन पूरे देश के अन्य जगों के हित में भी हम लोगों ने बाचीत किया है कि अन्य जो पाठिया है सब के साथ बात करके और उसको एक जुट करेंगे यही बात हुई इसी के लिए आए है आप लोग के साथ और अच्छा करेंगे जो भी बनेंगे काम करेंगे और देश के हित में काम करेंगे और एक चीज़ हम बता देते हैं अपने बारे में बता देते हैं हमको नहीं बनना या च्छी तरह जालनी जी हम सब को खाली एक जुट करने में लगे अपने लिए हमको नहीं कुछ चाहिए हम देश के ह अब यह दो लोग होगे सब बैट करेंगे हैं अंके हम लोग फोटा इनके चिस्ट है नजी हम लोग पांदोलन उन्हीं के नितित में रहे हैं तो इसलिए हुग तो बात स्विकार किये हम लोग जब इस्टूडेंट थे उस समय जब किये बैठे इनके पिता जी और हम लोग सब साथ थे आउ मान उनको हम दोगरा रोग की आउ मान लिया वही कि उन्हीं के लित्र हुआ है आप आपको हम इतना ही कहेंगे कि हम लोग जो प्रेम के साथ और जो आपस में मिल करके आगे करेंगे तो आप देख लिजेगा कि रिजल्ट बहुत अच्छा रहेगा और जो लोग जो लोग समझ रहे हैं जो अपना राज करने के चक्कर में अतरह तरह का और लोगों को परिसान करते हैं तो यह सब कुछ नहीं उनका होने वाला है और हम लोग समूचे लोग मिल के जो काम करेंगे ता आप जो यूपी अब यहारे का सोच रहे न तो जितरा सोच रहे हैं उसका अधिक्तम इधर ही रहेगा उन्हों की तरफ नहीं रहेगा इजालेंगे पड़का है आँ है आँ है अधिक्तम इंसे मिल लगा है अधिक्तम इनसे मिल लीजा चली है तो बात जालिये बहुत धनेबाद आपका बहुत धनेबाद प्रेस के साथ हों का वियू रिपोर्ट यूपी ताक